हेलो, मैं अखिलेश द्विवेदी और ये वीडियो बनाने का मेरा एक बड़ा ख़ास मकसद रहा है। बहुत सारे बच्चे जो अभी ट्वेल्थ का पेपर दे रहे हैं, उसमें से कुछ बच्चे मेरे संपर्क में हैं और जिनको मैं गाइड करता रहता हूँ, पढ़ाता भी रहता हूँ, सीबीएसई बोर्ड के, आईसीएसई बोर्ड के। तो एक आध दो बच्चों का इतना ज़्यादा प्रेशर बन गया कि उनका नर्वस ब्रेकडाउन टाइप का हो गया, फीवर उवर बड़ा तेज़ पकड़ लिया और बड़ी हालत मतलब लग रहा है कि एग्ज़ाम से पहले गड़बड़ हो रही है। <clears throat> देखिए, <clears throat> एक्चुअली क्या है कि सबसे पहली बात तो ये कि प्रेशर का उसमें कोई रोल नहीं है, उसको उतना बहुत प्रेशर में नहीं, कोई भी एग्ज़ामिनर, कोई भी टीचर आपको फेल करने के लिए नहीं बैठा है, चाहे आप सीबीएसई बोर्ड में हो, चाहे यूपी बोर्ड में हो, चाहे आईसीएसई बोर्ड में हो। और <clears throat> अब आपने पढ़ा नहीं है पूरे साल भर, तो ये बात ज़रूर दिक्कत की है कि आपने पढ़ाई नहीं की। और अगर पढ़ा है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर आप टेंशन मत लीजिए किसी चीज़ को लेके। और ऐसा नहीं है कि कोई भी एग्ज़ामिनर फेल करने बैठा है, ये आ गया तो क्या होगा, वो आ गया तो क्या होगा। जब आपने पढ़ा हुआ है, सर हमको हर चीज़ भूल रही है, ये सब ऐसा लगता है आपके दिमाग में, ऐसा कुछ नहीं है। सब कुछ आपको याद है, सब कुछ आपने पढ़ा हुआ है, सारी चीज़ें ठीक ठाक हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। बस कुछ बातों को ध्यान रखिए। <clears throat> और वो ये कि पहली बात, एग्ज़ाम अब पास में आ गया है तो बाहर खाना पीना बंद कर दीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि पेट वोट गड़बड़ हो जाए, कुछ दिक्कत हो जाए, तो बाहर का खाना पीना बंद कर दीजिए। प्रॉपर न्यूट्रिशन, प्रॉपर नींद लीजिए। और क्या कहते हैं, जो सब्जेक्ट है उसको आ, सारे हार्ड सब्जेक्ट एक साथ मत उठाइए। जब से अब जैसे कॉमर्स में है तो अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स एक साथ मत पढ़िए, पहले अकाउंट पढ़ लीजिए, फिर बिजनेस स्टडीज़ है या कॉमर्स है उसको पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद इकोनॉमिक्स पढ़िए, तो वो चीज़ें ठीक रहेंगी। और दूसरी चीज़, पेपर में भी आप बहुत रिलैक्स फॉर्म में जाके दीजिए, क्योंकि हड़बड़ीबाजी में फिर चीज़ें गड़बड़ होती हैं। पेपर जब आप लिखिए तो उसका प्रॉपर सिस्टम हमने बताया हुआ है, फिर बता देते हैं कि क्वेश्चन नंबर कायदे से डालिए, जैसे वो टीचर को दिख पाए। जिनकी राइटिंग ख़राब है थोड़ा स्पेसिंग कर करके रखें, जिनकी राइटिंग अच्छी है वो भी बहुत छोटा नहीं लिखें, बहुत बड़ा नहीं लिखें, बीस साइज का लिखें। और क्या कहते हैं, <clears throat> आ, जैसे जो न्यूमेरिकल पेपर है और उसमें थ्योरी भी आ रही है तो पहले थ्योरी करके निपटा दें, बाद में न्यूमेरिकल के ऊपर ध्यान दें। और जो न्यूमेरिकल पेपर है तो जैसे मैथ का पेपर है किसी में तो फिर तो वो पूरा ही है, फिर उसमें आप देखते चलिए, कोई सवाल में फंस गए तो बहुत देर तक मत फंसिए उसमें, फटाफट आगे नहीं आ रहा है एक छोड़ के दूसरे पे आगे बढ़ते चले जाइए।
प्रेशर किसी भी टाइप का मत लीजिए। और कोई कहता है ये हो गया वो हो गया, हमको ये सब कुछ नहीं, ध्यान दीजिए पढ़ाई पे अपनी ध्यान दीजिए और प्रॉपर वे में आप जो है अपना एग्ज़ाम की तैयारी करिए। और फिर भी कोई समस्या परेशानी बनी रहती है तो कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछते रहिए। हम आपको इसमें जो भी मतलब आपको किसी भी तरह से आपको हेल्प की ज़रूरत होगी उसके लिए हम आपको मदद करने के लिए तैयार हैं, ठीक है। और शांत मन से शांत चित्त से अपना पेपर दीजिए। ओके, धन्यवाद।